जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज से हम स्टार्ट कर रहे हैं टॉप 500 क्वेश्चंस की कंप्यूटर की सीरीज। आज है हमारा पार्ट नंबर वन और इसके अंदर हम पहले 50 क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों ये वीडियो आपको रोजाना मिलेगा और हर वीडियो के अंदर हम 50-50 क्वेश्चन डिस्कस करने वाले हैं। दोस्तों ये वीडियो आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, चाहे वो कमांडो का एग्जाम हो, मेल CONSTABLE का एग्जाम हो, कैनाल PATWARI, GRAM SACHIV, सभी एग्जाम्स के लिए ये वीडियोस मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, a light sensitive device that converts drawing, printed text and other images into digital form is. एक लाइट सेंसिटिव डिवाइस होती है जो ड्राइंग को, प्रिंटेड टेक्स्ट को और इमेजेस को डिजिटल फॉर्म के अंदर कन्वर्ट करती है। तो क्या होती है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, स्कैनर। स्कैनर एक ऐसी लाइट सेंसिटिव डिवाइस है जो ड्राइंग, प्रिंटेड टेक्स्ट और इमेजेस को डिजिटल फॉर्म के अंदर कन्वर्ट करती है। और दोस्तों अगर आपसे पूछा जाए स्कैनर किस टाइप की डिवाइस है, इनपुट है या आउटपुट है या दोनों है, तो दोस्तों scanner is a input device. Scanner आपकी क्या रहेगी? इनपुट डिवाइस। तो ये था हमारा question number first. Second question पर चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन आपका, which protocol provides email facility among different host. कौन सा प्रोटोकॉल विभिन्न मेजबानों के बीच ईमेल, ईमेल सुविधा प्रदान करता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option B, S M T P. S M T P की आपसे फुल फॉर्म पूछी जाए तो simple mail transfer protocol. F T P की होती है फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल और S N S N M P पूछी जाए तो सिंपल नेटवर्क मैनेजमेंट प्रोटोकॉल। ठीक है, तो फुल फॉर्म भी आपको याद होनी चाहिए। और दोस्तों यहाँ पर मैं ऐड करना चाहता हूँ, अगर आप HARYANA POLICE COMMANDO, CONSTABLE, canal PATWARI, GRAM SACHIV के मॉक टेस्ट बाई करना चाहते हैं जो कि बिल्कुल मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे, तो आप डाउनलोड कर सकते हैं AJAY DHEWANA HP application को। लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर। CONSTABLE के आपको मिलेंगे 35 मॉक टेस्ट और आपको कैनाल PATWARI के, GRAM SACHIV के और PATWARI के 25 मॉक टेस्ट मिलेंगे वन फोर्टी नाइन रुपीज़ के अंदर और कमांडो के भी आपको 25 मॉक टेस्ट मिलने वाले हैं वन फोर्टी नाइन रुपीज़ के अंदर। तो very very important practice set आपके लिए रहने वाले हैं, तो आपको लिंक मिल जाएगा एप्लीकेशन का डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर। नेक्स्ट चलते हैं question number third, very very important question. The basic architecture of computer was developed by. Computer का जो ढांचा था वो किसके द्वारा तैयार किया गया था? ऑप्शन आपके सामने है, John von Neumann, second option है चार्ल्स बेबेज, सी है ब्लेज पास्कल और डी है गार्डन मूर। तो दोस्तों बेसिक आर्किटेक्चर, अ, जो था कंप्यूटर का वो डेवलप किया गया था जॉन वोन न्यूमैन के द्वारा। ऑप्शन ए यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर, काफ़ी बार रिपीट होता है एग्जाम के अंदर ये question. In order to tell Excel that we are entering a formula in a cell, we must begin with an operator such as. Excel को यह बताने के लिए हम सेल में एक फार्मूला दर्ज कर रहे हैं, हमें एक ऑपरेटर से शुरू करना चाहिए। जैसे कि दोस्तों, अ, जब भी हम एक्सेल के अंदर कोई भी फार्मूला एंटर करते हैं तो सबसे पहले हम इक्वल टू का साइन यूज़ करते हैं, बराबर का चिन्ह यहाँ पर यूज़ किया जाता है। तो ऑप्शन डी यहाँ पर हो जाएगा बिल्कुल राइट।
नेक्स्ट आता है आपका क्वेश्चन नंबर पाँच, in how many generation a computer can be classified. Computer को कितनी पीढ़ियों में वर्गीकृत किया जा सकता है? तो इजी क्वेश्चन है, कंप्यूटर को पाँच पीढ़ियों के अंदर वर्गीकृत किया जा सकता है। इन पाँचों पीढ़ियों के बारे में आपको पता होना चाहिए, बार बार एग्जाम के अंदर क्वेश्चन बनते हैं। कंप्यूटर की पहली पीढ़ी की बात करें तो इसकी अवधि थी 1946 से उन्नीस सौ उनसठ और यह वैक्यूम ट्यूब आधारित थी। क्वेश्चन इस टाइप से बनेगा, निम्नलिखित में से कौन सी पीढ़ी के अंदर वैक्यूम ट्यूब, अ, पेश की गई थी? तो ये थी कंप्यूटर की पहली पीढ़ी। कंप्यूटर की दूसरी पीढ़ी की बात करें, इसकी अवधि थी उन्नीस सौ उनसठ से उन्नीस सौ पैंसठ और यह ट्रांजिस्टर आधारित थी। नेक्स्ट, कंप्यूटर की तीसरी पीढ़ी, इसकी अवधि थी उन्नीस सौ पैंसठ से उन्नीस सौ इकहत्तर और यह इंटीग्रेटेड आधारित थी। नेक्स्ट, कंप्यूटर की चौथी पीढ़ी, कंप्यूटर की चौथी पीढ़ी की अवधि थी उन्नीस सौ इकहत्तर से उन्नीस सौ अस्सी और यह V L S I micro processor पर आधारित थी। और दोस्तों आपको वी एल एस आई की फुल फॉर्म पता होनी चाहिए, very large scale integration. Computer की पांचवी पीढ़ी की बात करें तो इसकी जो अवधि थी वो है उन्नीस सौ अस्सी से आगे की और यह यू एल एस आई यानी कि ultra large scale integration micro processor पर आधारित थी। कई बार क्वेश्चन एग्जाम में ये पूछा जाता है निम्नलिखित में से किस पीढ़ी के अंदर माइक्रो प्रोसेसर पेश किए गए थे, तो वो थी कंप्यूटर की चौथी पीढ़ी। ठीक है, नीचे आपको इंग्लिश में मिल जाएगा। अगर आप इसकी पीडीएफ लेना चाहते हैं तो आप हमारे TELEGRAM CHANNEL को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर। Next, fifth generation computer are based on, पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर आधारित थे। ऑप्शन वन है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, बी है प्रोग्रामिंग इंटेलिजेंस, सी है सिस्टम नॉलेज और डी है वी वी एल एस आई। तो दोस्तों पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर आधारित हैं। ठीक है, इनके अंदर U L S I micro processor introduce किए गए थे, ये भी आपको याद रखना है। Next, first generation of computer was based on which technology. Computer की पहली पीढ़ी किस तकनीक पर आधारित थी? तो दोस्तों कंप्यूटर की पहली पीढ़ी वैक्यूम ट्यूब पर आधारित थी, हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट पर। मैंने आपको बताया था ना, micro processor was introduced in which generation of computer. Micro processor को कंप्यूटर किस पीढ़ी के अंदर पेश किया गया था? तो माइक्रो प्रोसेसर को फोर्थ जनरेशन यानी कि चौथी पीढ़ी के अंदर पेश किया गया था। सारे आपको क्वेश्चंस रट लेने हैं दोस्तों, ठीक है, एग्जाम में क्वेश्चन आएँगे। Next, second generation computer are made of, दूसरी पीढ़ी के कंप्यूटर किसके बने होते हैं? तो ये होते हैं ट्रांजिस्टर के। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। पहला वैक्यूम ट्यूब, दूसरे के अंदर ट्रांजिस्टर, तीसरे के अंदर इंटीग्रेटेड सर्किट, चौथे के अंदर वी एल एस आई और पांचवें के अंदर यू एल एस आई। ठीक है, next, which one of the following memory is non volatile. निम्नलिखित में से कौन सी मेमोरी गैर वाष्पशील या नॉन वोलेटाइल है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका रोम। रोम की फुल फॉर्म होती है रीड ओनली मेमोरी, जो कि नॉन वोलेटाइल होती है। वोलेटाइल होती है आपकी रैम, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। Next, G U I stands for, G U I की फुल फॉर्म आपको यहाँ पर बतानी है, तो इसकी फुल फॉर्म होती है graphical user interface. Option C यहाँ पर हो जाएगा right, graphical user interface. Next, Any data और instruction enter into the computer memory of a computer is considered as, computer की मेमोरी में दर्ज किए गए किसी भी डाटा निर्देश को माना जाता है तो ये कहा जाता है इनपुट। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। ठीक है, next, time during which a job is processed by the computer is, वह समय जिसके दौरान कंप्यूटर द्वारा किसी कार्य को संसाधित किया जाता है, तो इस जो टाइम होता है इसको कहते हैं एग्जीक्यूशन टाइम, निष्पादन समय। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, वह समय जिसके दौरान कंप्यूटर किसी कार्य को संसाधित करता है उसको कहते हैं निष्पादन समय या एग्जीक्यूशन टाइम। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पर, very very important, which one of the following circuit is used as memory device in computer. निम्नलिखित में से कौन सा सर्किट कंप्यूटर में मेमोरी डिवाइस के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो ये होता है फ्लिप फ्लॉप। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। फ्लिप फ्लॉप का यहाँ पर यूज किया जाता है मेमोरी डिवाइस के अंदर। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच पर। The memory sizes in mainframe computers and advance technology micro computer are express as. Mainframe computer और उन्नत प्रौद्योगिकी माइक्रो कंप्यूटर में मेमोरी आकार को किस प्रकार व्यक्त किया जाता है? तो इनके अंदर जो मेमोरी होती है वो होती है मेगाबाइट्स। ऑप्शन डी यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। Next question number sixteen, which one of the following is not an application software package. निम्नलिखित में से एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर पैकेज नहीं है। फर्स्ट ऑप्शन आपका रेड हैट लिनक्स, बी है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस, सी है Adobe page maker, D option है आपका ओपन ऑफिस। तो दोस्तों नीचे के तीनों ये आपके एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर पैकेज हैं, जबकि रेड हैट लिनक्स यहाँ पर एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर पैकेज नहीं है। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक है, और न्यूज़ बनाने के लिए किसका यूज किया जाता है, किस एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का? अडोब पेज मेकर का। ये आपका HARYANA POLICE के अंदर भी पूछा गया था question. Next, an error is also known as, एक त्रुटि को किसके रूप में जाना जाता है? तो आपके जो कंप्यूटर के अंदर एरर आते हैं उनको क्या कहा जाता है? बग। ठीक है, और एरर को हटाने की प्रक्रिया को बोला जाता है डिबग। दोनों याद रखना है आपको, त्रुटि को जाना जाता है बग और एरर को फिक्स करने को बोला जाता है debugging. Next question number eighteen, Microsoft Word is an example of. Microsoft Word किसका एक उदाहरण है? तो ये होता है आपका दोस्तों एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। Next question number nineteen, who invented the super computer. Super computer का आविष्कार किसने किया था? काफी बार एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इसका आविष्कार किया था सीमोर क्रे ने। ऑप्शन डी यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। Next question number twenty, graphical pictures that represent an object like file, folder, etc.
चित्र में चित्र जो किसी वस्तु जैसे फाइल, फोल्डर आदि का प्रतिनिधित्व करते हैं तो वो होते हैं आइकन्स। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट हो जाएगा। आइकन्स के अंदर क्या होती हैं? ग्राफिकल पिक्चर्स जो फाइल, फोल्डर को यहाँ पर रिप्रेजेंट करती हैं। Next question number 21, the 0 and 1 in binary numbering system are called binary digits और बाइनरी नंबरिंग सिस्टम में 0 और 1 को बाइनरी डिजिट या क्या कहा जाता है? तो इनको कहा जाता है बिट्स। ठीक है, बाइनरी डिजिट्स या इनको क्या कहा जाता है? बिट्स। ऑप्शन डी यहाँ पर बिल्कुल हो जाएगा right. Next question number 22, the size of commonly use floppy disk is, आमतौर पर इस्तेमाल की जाने वाली फ्लॉपी डिस्क का आकार होता है, तो इसका आकार होता है 3.5। ऑप्शन बी यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आपका हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं question number 23, the IC chip used in computer is made of, computer में प्रयुक्त होने वाली आईसी चिप किसकी बनी होती है? तो ये बनी होती है सिलिकॉन की। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट हो जाएगा। Very very important question. Next, the processor which performs arithmetically and logical operation is called, वह प्रोसेसर जो अंकगणितीय और तार्किक संचालन करता है कहलाता है, तो ये होता है अर्थमेटिकल लॉजिकल यूनिट। इसकी फुल फॉर्म भी आपको याद होनी चाहिए, ए एल यू की, काफ़ी बार पूछी जाती है। और कैश मेमोरी आपकी फास्टेस्ट मेमोरी होती है, ये भी आपको याद रखना है। Next, which was an early mainframe computer, प्रारंभिक मेन फ्रेम कंप्यूटर कौन सा था? तो ये था आपका एनियाक। ठीक है, इसकी फुल फॉर्म आगे चल के हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आपको मेन फ्रेम कंप्यूटर के बारे में पता होना चाहिए, काफ़ी बार पूछा जाता है क्वेश्चन। मेन फ्रेम कंप्यूटर जो होते हैं आपके आकार में बड़े होते हैं और साथ ही स्टोरेज क्षमता भी इनकी अधिक होती है। इनमें अधिक मात्रा के डाटा पर तीव्रता से प्रोसेस करने की क्षमता होती है, इसलिए इनका उपयोग बड़ी कंपनियों, बैंक तथा सरकारी विभाग एक सेंट्रलाइज कंप्यूटर सिस्टम के रूप में करते हैं। यह चौबीसों घंटे कार्य करता है और इन पर सैकड़ों यूजर्स एक साथ काम कर सकते हैं। आपसे पूछा जाए कि बड़ी कंपनियों में किस प्रकार के कंप्यूटर यूज होते हैं, तो होते हैं मेन फ्रेम कंप्यूटर। एनियाक की फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए, electronic numerical integrated and computer. ENIAC की फुल फॉर्म क्या होती है? Electronic numerical integrated and computer. Next question number 26, which of the following was the first Intel processor introduced? निम्नलिखित में से कौन सा पहला इंटर, इंटेल प्रोसेसर पेश किया गया था? तो ये था इंटेल 4004। ऑप्शन बी हो जाएगा यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 27 पर। Window settings are recorded in, window की सेटिंग कहाँ पर दर्ज की जाती हैं? तो ये होती है आपकी win dot I N I के अंदर। ऑप्शन बी बिल्कुल राइट हो जाएगा, win dot I N I के अंदर विंडोज की सेटिंग रिकॉर्ड होती है आपकी। Next, when was first email sent, पहला ईमेल कब भेजा गया था? तो ये भेजा गया था कंप्यूटर इंजीनियर थे एक रे टॉमलिंसन, इन्होंने 1971 में पहला ईमेल भेजा था। Very very important. Next, operating system is the most common type of blank software. Operating system किस सॉफ्टवेयर का सबसे सामान्य प्रकार है? तो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर, ठीक है, ऑप्शन सी हो जाएगा बिल्कुल यहाँ पर करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 30, रैम चिप्स क्या होती हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका option A, allow the computer to store data electronically. Computer को इलेक्ट्रॉनिक रूप से डाटा स्टोर करने की अनुमति यह प्रदान करती है, ठीक है। RAM chips most important question है, ये अलाउ करती हैं कंप्यूटर को डाटा को स्टोर करने के लिए इलेक्ट्रॉनिकली। ऑप्शन ए राइट हो जाएगा आपका। Next question number 31, super computer are mainly useful for. Super computer मुख्यतः किस के लिए उपयोगी होते हैं? तो ये होते हैं आपके मैथमेटिकली इंटेंसिव साइंटिफिक एप्लीकेशंस के लिए, गणितीय, गणितीय गहन वैज्ञानिक अनुप्रो-, अनुप्रयोग के लिए सुपर कंप्यूटर आपके उपयोगी होते हैं। Next question number 32, the operating system manages. Operating system प्रबंधित करता है। A option memory, B option processor, C option disk और, अ, input output devices, D option है उपरोक्त सभी। यहाँ पर आएगा आपका मेमोरी, ठीक है। तो दोस्तों जो ऑपरेटिंग सिस्टम होता है वो मैनेज करता है मेमोरी को, प्रोसेसर को, डिस्क को और इनपुट आउटपुट डिवाइसेस को। तो यहाँ पर राइट आपका हो जाएगा option D, all of the above, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर, अ, 33, which memory is non volatile and may be written only once. कौन सी मेमोरी नॉन वोलेटाइल होती है और इसे केवल एक बार ही लिखा जा सकता है? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा P ROM, programmable read only memory. क्या होता है इसके अंदर? P ROM are used in digital electronic devices. जो पी रोम होती है ये डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस के अंदर यूज की जाती है डाटा को परमानेंटली स्टोर करने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 34 पर। Which of the following memory is volatile. निम्नलिखित में से कौन सी मेमोरी एस थ्री यानी कि वाष्पशील है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका random access memory, option A right हो जाएगा। वोलेटाइल मेमोरी वो मेमोरी होती है जब हम पावर को ऑफ कर देते हैं तो उसके अंदर जो इंफॉर्मेशन स्टोर होती है वो लॉस्ट हो जाती है, यानी कि ख़त्म हो जाती है, तो उसी को हम वोलेटाइल मेमोरी यहाँ पर बोलते हैं। Next, which of the following is the fastest. निम्नलिखित में से कौन सबसे तेज है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका CPU, central processing unit, option A आपका बिल्कुल राइट यहाँ पर हो जाएगा। Next, a kilobyte also refer to as K B is equal to. एक किलोबाइट जिसे के बी भी कहा जाता है किसके बराबर होता है? तो ये बराबर होता है 1024 बाइट के। एक किलोबाइट 1024 बाइट्स के बराबर होता है। Very very important question. Next, What is the device that convert computer output into a form that can be transmitted over a telephone line? वह कौन सा उपकरण है जो कंप्यूटर आउटपुट को एक ऐसे रूप में परिवर्तित करता है जिसे एक टेलीफोन लाइन पर प्रसारित किया जा सकता है? तो ये होता है आपका मॉडेम। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट हो जाएगा। मॉडेम की फुल फॉर्म होती है मॉड्यूलेटर और demodulator. Next, which of the following items is used is not used in local area networks? L N की फुल फॉर्म आपसे पूछी जाती है, local area network. W N की हो तो wide area network, M A N की हो तो मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क। तो एल ए एन के अंदर किसका यूज नहीं किया जाता है? आपका मॉडेम का। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट हो जाएगा। कंप्यूटर का, प्रिंटर का, केबल का, तीनों का यूज एल ए एन के अंदर किया जाता है, लेकिन मॉडेम का यूज यहाँ पर नहीं किया जाता है। Next question number 39, ROM is needed for, uh, storing an initial program card. Khalistan नामक प्रारंभिक प्रोग्राम को स्टोर करने के लिए रोम की आवश्यकता होती है। तो ये होता है आपका बूटस्ट्रैप लोडर। ऑप्शन डी यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। Next question number 40, computer virus is a, computer virus एक है, तो ये क्या होता है? एक सॉफ्टवेयर, ठीक है, ऑप्शन बी राइट हो जाएगा। ये क्या होता है? एक मालिशियस सॉफ्टवेयर प्रोग्राम होता है जो लोड हो जाता है आपके कंप्यूटर के अंदर और मालिशियस एक्शन या आपके कंप्यूटर के अंदर परफॉर्म करता है। Next, double E P ROM stands for, double E P ROM का मतलब क्या है? तो इसकी full form very very important रहेगी आपके लिए, electrically erasable programmable read only memory. Electrically erasable programmable read only memory इसकी फुल फॉर्म यहाँ पर रहेगी दोस्तों। Next, the most advanced form of ROM is, ROM का सबसे उन्नत रूप क्या है? तो ये है आपका double E P ROM, electrically erasable programmable read only memory. Option C यहाँ पर आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा। Next, the file extension of M S Word document in Office 2007। M S Word 2007 का फाइल एक्सटेंशन क्या है? तो इसका फाइल एक्सटेंशन होता है dot doc X. Next, one M B is equal to, एक एम बी किसके बराबर होता है? तो ये होता है एक हज़ार चौबीस के बी। ऑप्शन बी हो जाएगा बिल्कुल यहाँ पर right. Next, dot matrix, desk jet, inkjet, laser are all the type of which computer peripherals. Dot matrix, desk jet, inkjet और लेजर सभी कंप्यूटर के पर-, कंप्यूटर के पेरिफेरल्स हैं। तो ये क्या होते हैं? प्रिंटर्स, ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। और इनके बारे में आगे एमसीक्यूज भी आने वाले हैं, एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं एचएसएससी के, एचएसएससी वाले एग्जाम्स के अंदर, ठीक है। Next, Internet Explorer is a type of, Internet Explorer एक है, तो ये क्या होता है? ब्राउजर। ऑप्शन बी हो जाएगा बिल्कुल यहाँ पर राइट। नेक्स्ट, एवीआई, इसकी फुल फॉर्म आपको पता होनी चाहिए, audio video interleave format was developed by. AVI का जो प्रारूप था वो किसके द्वारा विकसित किया गया था? तो ये किया गया था आपका माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा। ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 48, Blank is the highest speed memory used in computer. Khalistan computer में उपयोग की जाने वाली हाई स्पीड मेमोरी है, तो यह है कैश। ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल आपका राइट हो जाएगा। Next, which of the following is an example of operating system? First option Microsoft Word, second Microsoft Excel, C है आपका माइक्रोसॉफ्ट एक्सेस और डी ऑप्शन आपका माइक्रोसॉफ्ट विंडो। तो दोस्तों यहाँ पर एग्जांपल जो है ऑपरेटिंग सिस्टम का वो है माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़, और सारे जो हैं ये एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हैं आपके माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल और एक्सेस, ये सारे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम आपका Microsoft Windows. Next, which one the following is not used as secondary storage? निम्न में से किसका उपयोग द्वितीय भंडारण के रूप में नहीं किया जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका अर्धचालक समवर्ती, सेमीकंडक्टर मेमोरी का यहाँ पर यूज नहीं किया जाता है सेकेंडरी स्टोरेज के अंदर। सेकेंडरी स्टोरेज के अंदर मैग्नेटिक डिस्क, ड्रम्स और टेप्स तीनों का यूज किया जाता है, लेकिन सेमीकंडक्टर मेमोरी का यूज नहीं किया जाता है। तो दोस्तों ये था हमारा पार्ट नंबर वन। आशा करते हैं आपको सारे क्वेश्चंस अच्छे लगे हुए। कल आएगा हमारा पार्ट नंबर टू, जिसके अंदर हम नेक्स्ट फिफ्टी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे और दस दिन के अंदर हम पाँच सौ क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट कंप्यूटर के डिस्कस कर लेंगे। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करना नहीं भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।